जिस तरह से गुजरात गवर्नमेंट ने 15 अगस्त को रिलीज करवा दिया उनको, अभी Supreme Court का एक नोटिस आया गुजरात गवर्नमेंट को, how did it was released, इसके बारे में आपका पहला कमेंट बताइए।
ग्यारह कन्विक्ट जो रेपिस्ट होके उनके घर में सदमा हुआ, ग्यारह आदमी उनके वो औरत के सामने मारे गए, उनके उसके खून के सामने इसका रेप हुआ। हिंदुस्तान बल्कि पूरी इंटरनेशनल मीडिया को पता है, ये लोगों को अभी कन्विक्ट किया, उसका पूजा पलित किया। ये कानून में अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। ये औरत के ऊपर, ये औरत के बच्चों के ऊपर, Bilkis Bano के उसके बच्चों के ऊपर, वो फैमिली के ऊपर आज जो गुजर रहा है, हिंदुस्तान में रहने के लायक नहीं समझ रही है औरत आज। उसके साथ हर मुसलमान का फ़र्ज़ बनता है उसके दर्द में हमें दर्द करें। और पहली पिटीशन मेरी ऑनरेबल Supreme Court में ये केस में जो है दर्ज हुई है, यानी जो कि पिटीशन है जो गवर्नमेंट ऑफ गुजरात को देने में, मेरी एस एल पिटीशन में, मेरी पिटीशन Alam Pasha के नाम से Supreme Court of India में गुजरात गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ मेरी पिटीशन बना चुका हूँ। मैं जो लिखना चाहिए इसमें ये तमाम लिख के किस अंदाज पे किस किस को क्या जुर्म में छोड़ा जाना चाहिए, जो इसका मतलब माफ़ी कहाँ कहाँ पे मिलना चाहिए, माँ हर चीज़ का कॉन्स्टिट्यूशन में सपोर्ट है हमारे को कि भाई क्या माँ से बीवी से बीवी बनाना, माँ को बहन को किसको बनाना है, बीवी को कैसे क्या कानून है, ऐसा ही है, जिसको चाहिए शादी नहीं हो सकती है कोई रिलीजियन में। इसी अंदाज पे तो गवर्नमेंट अपने कब्ज़े में लेके इनको बरी करके इनका पूजा करवाना जेल के बाहर, ऐसे चीज़ों में सरकार का पावर लागू है क्या नहीं है, हिंदुस्तान के कानून में लिखा है। इसलिए पिटीशन जो Supreme Court में डाला गया है, ये पिटीशन में मेरा नाम है, Alam Pasha के नाम से मेरी पिटीशन पहली या दूसरी में मेरा जमा है। उसका मेरा सवाल है, गलत है ये चीज़, इसको कैंसिल करना चाहिए, चाहे अभी हो चाहे आने वाले अभी चीफ जस्टिस ऑनरेबल जज साहब अभी तो रिलीज़ हो गए, कौन कहाँ कैसे जस्टिस मिलता है, सबको ख्वाहिश है, जस्टिस के भूखे हैं हमें, कहाँ से कैसी जस्टिस मिली है, आने वाली जस्टिस के ऊपर हम ना ये औरत बहन बेटी सबकी होती है, हर घर में ये होगा। हमारी मांग होगी कि भाई ये लोगों को सज़ा हुक्म के जो हुआ है ये पूरी सज़ा मिले और भी कठिन सज़ा मिले। इसके फ़ायदे पे जो किया है गवर्नमेंट ऑफ गुजरात उसमें और भी ज़्यादा सज़ा इसको दे, वही
इसने आवाज़ तक नहीं उठाई।
नहीं, जो कमीशन है, जो नाइट है, जो ऑनरेबल Supreme Court के सामने कोई नहीं कर सकते, कोर्ट में ये मसला सीज हुआ है अभी। और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन को उन्हें अर्जी डालना है, नेशनल और स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन को भी ये पता है, मगर गवर्नमेंट जब कर दी बात उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल ठहराना बोलना सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल अपेक्स कोर्ट का ही सब्जेक्ट है। तो इसमें वो चुप है तो हिंदुस्तान के 24 करोड़ आदमी कैसे चुप हैं? कैसा चुप होना चाहिए? जितने इदारे हैं मुसलमानों के नाम से, जो टीआरएस गवर्नमेंट है, जो ममता बनर्जी है, एसपी है, जनता दल है, कांग्रेस है, एसडीपी है, मुस्लिम लीग है, पूरे तमाम चीज़ भी उठाना है। ये ये मसले पूरे तमाम हिंदुस्तान के 24 करोड़ का मसला है ये। तो हर घर में यानी <clears throat> जो पर्दे का चीज़ आ गई, कफन की चीज़ आ गई, दूसरे की मुर्दे की चीज़ आ गई, ये चीज़ आ गई, तो पूरे मुसलमानों का है। तो जब तक नेशनल एन एच एस आर से आओ या ना आओ, मुसलमान के representative act maker in legislation in parliament everybody उन्हें उठाना चाहिए ये मसला। अभी तक कोई नहीं उठाए हैं, फेल हुए हैं। मेरी छोटी सी अर्जी में उसका रुख बदलने के लिए Supreme Court ऑफ इंडिया में दाखिल कर चुका हूँ।